माई स्कूल माई स्कूल एफ्री डेइ इन होट अन कूल आई डेली गो तू माई स्कूल स्टुडेंट्स फिरम फोनिक प्राइमर एक्टिविटी प्रेंट की बुक में आगे बढ़ते हैं तो क्या लिखा है? राइट दा करेक्ट वर्ड यानि कि मैंने आपको आगे बताया था कि यह जो पिच्चर है वो कौन-कौन से हैं तो यहाँ पे हमें उसका करेक्ट वर्ड लिखना है तो सबसे पहले यह जो पिच्चर दिखाई दे रहा है वो कौन सा है? मैंने आपको आगे बताया था उससे क्या कहते हैं? फीग तो क्या हम लिखेंगे एफ आई जी यानि कि फीग फिर नेक्स्ट ये जो पिच्चर है वो कौन सी है मैंने आपको बताया था बीट तो हम क्या लिखेंगे बी आई टी यानि कि पीट फिर नेक्स्ट ये जो पिच्चर दिखाई दे रहे है वो कौन सी है मैंने आपको ब तो हम क्या लिखेंगे P-I-G, यानि कि P-I-G, फिर यह जो पिचर है वो कौन सी है मैंने आपको बताया था, कीट, क्या कहते हैं उसे, कीट, K-I-T, यानि कि कीट, जो डॉक्टर का सामान किस में होता है, कीट में, तो यह सारा क्या है, यह है फिक, बीट, पीट, कीट, तो ऐसे आपको आपकी बुक में यह जो पिचर भी है, उसमें यह वर्ट पिकने है, फिर नेक्स्ट आगे देखते है, यह जो पिचर है वो कौन सी है, मैंने आपको आगे बताया था, उसे क्या कहते है, वीग, तो क्या होगा, W-I-G, यानि कि वीग, फिर नेक्स्ट यह जो पिचर ह तो देखें, यहाँ पर एक जो man है, वो कोई box के उपर बैठा है, तो उसे क्या कहते है, sit, तो यह picture हो कौन सी है, sit, तो क्या spelling होगा, sit, याने की sit, फिर next यह जो picture हो कौन सी है, तो एक लड़का है, वो कैसे मित्ती में से कुछ खोज रहा है, कैसे ढून रहा है, तो उसे क्या कह करते है, t, तो देखें, उसका spelling क्या होगा, d, i, g, यान की, pig, जो बट्टी का गड़ा होता है, उसमें से कुछ ठूंटता है, वो हम यहाँ पे picture दिखाए देख रहा है, फिर next यह जो picture है, वो किसकी है, मैंने आपको आगे बताया था, उसे क्या कहते है, pit, तो उसका spelling क्या ह पि, i, t, याने की, pit, तो हम यहाँ पे क्या करना है, यह जो सारे pictures दिये है, वो हम यहाँ पे उसका correct word क्या है, वो हम यहाँ पे लिखना है, प्रते है, next page में क्या लिखा है, match the word with the picture, याने कि हमें एक side पे word दिये है, और एक side पे picture दिये है, तो उसको match करके चुड़ना है, तो सबसे पहले यह क्या लिखा है डिग, तो यहां पर डिग की पिचर कौन सी है, चलो आओ डूबते हैं, तो यह रहा डिग, फिर नेक्स क्या लिखा है, फीग, तो फीग की पिचर कौन सी है, तो यह रही फीग की पिचर, फिर लिखा है पीग, तो फीग की पिचर कैसी होते मैंने आपको बताया था तो ये रहा pig फिर next क्या लिखा है big तो big की picture काँसी होती है तो ये रहा pig जैसे कैसे बाले यानि कि कैसे hair हवा में उठते हैं तो उसे क्या कहते हैं फिग, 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 तो kit का picture कहां पे है? तो यह रहा kit, फिर next क्या लिखा है? pit, तो pit का picture कैसा होता है? तो यह रहा pit, फिर next क्या लिखा है? seat, seat यानि की बैठना, तो हमें यहां पे man जो box पे बैठा हुआ है, यह picture कहां दिखाए दे रही है? तो यह रहा seat, तो यहां पे बताया कि यह जो सारे words दिए है, उसमें से कौन से picture क्या होती है? उसके साथ हमें match करके चूड़ना है, तो आपको मेरे साथ आपकी book में ऐसे ही correct word को correct picture के साथ चूड़ना है आगे बढ़ते है, next page में क्या लिखा है? circle the correct word, यानि कि हाँ पे जो picture दिए, उसके correct word क्या है? उसमें circle करना है तो सबसे पहले यह जो picture दिखाई दे रही है, वो किसकी है? मैंने आपको आगे बताया था, उससे क्या कहते है? फीग, तो हम यहाँ पे दो option में fig word कहाँ दिखाई दे रहा है, तो यह रहा fig, देखे उस पे circle करना है फिर next यह जो picture दिए, वो किसकी है? मैंने आपको आगे बताया था, कि जो अपने hair है, वो हवा में उठते है, तो उससे क्या कहते है? वीग, तो यहाँ पे वीग word कहाँ दिखाई दे रहा है, तो यह रहा fig, फिर next क्या है, यह जो picture है, वो किसकी है, मैंने आपको आगे बताया था, उससे क्या कहते है, पीट, तो यहाँ पे बीट word कहाँ दिखाई दे रहा है, तो यह रहा fig, तो उस पे circle करना है, फिर next picture यह ज सीट वर्ड कहां दिखाई दे रहा है तो देखे यह रहा है सीट वर्ड तो उस पे सरकल करना है फिर नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं तो यह जो पिच्चर दिखाई दे रहे हैं वो किसकी है मैंने आपको आगे बताया था कि यह जो पिच्चर वो किसकी है पीग तो हमें पीग क यानि की खोधना तो देखे यह रहा बीग वर्ड तो उस पे सरकल करना है फिर नेक्स्ट यह जो पिच्चर है वो किसके मैंने आपको आगे बता था पीट तो यहां पे पीट वर्ड कहां दिखाई दे रहा है तो यह रहा पीट वर्ड तो उस पे सरकल करना है फिर नेक्स्ट कि यह जो सारे picture दिये है तो उसमें हमें यह पर दो option में जो word दिये हो उसमें से जो correct word हो उसमें सरकल करना है